अस्सालाव अलेकुम जी मैं हूँ मैमुना मसीमा बहुत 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 ज़्यादा कॉमेंट्स आ रहे थे कि आप भी हमारे साथ समर स्कीन केर शेयर करें जब मैंने अपनी इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाई तो उसके रिप्लाइज आप लों को स्क्रीन पर शो रहे और हमें थोड़ी मोटिवेशन भी मिले ताके इस जुसा देने वाली गर्मी में हम अपने स्कीन की केर कर सके तो आपकी आपी मैमुना ने ये मुश्किल असान कर दी है तो समर स्कीन केर शुरू करने से पहले दो बाते बहुत ज़्यादा एहम है यह आपने अपने पल्लू हो सके हीट से मैफूज रखें चाहें वो कीचन की गर्मी हो या धूब की क्योंकि 80% लोगों के चेहरे पर फ्रेकल्स और चाहिया शुरू ही तब होती है जब वो डिरेक्ट सनलाइट में निकलते हैं अपने फेस को नहीं ढापते संब्लॉक यूज नहीं करते घर वापिस कर सकिन को कूल डाउन नहीं करते थंड़े पानी के चीटे नहीं मारते थंड़ा करने के लिए आप आलू खीरा वगरा काट कर भी लगा सकते हैं इससे भी चेहरे को ठंड़क मिलती है इसके इलावा मैंने थंडे मास्क बनाकर भी आप लोगों को दिखाए हुए हैं उन ची क्य irritable की दिखाए को शूरां होती है रुटीन हमारी सर्दी वली चल रही होती है मसलिन गर्म शीया का इस्तne माल और ज्यादर नमक वली चीजहें गर्मी में ज्यादर नमक का इस्तंनाम को डि हाय ।रफ ले झादादे जाथ। बैटे सुरुक और हीट हो जाना और बाद में मेललिन का एकठा होकर छायों की शकल इक्तियार कर लेना इसके साथ इन सारी चुज़ों से आवाइड करके हम ओपन पॉर्स के इशुस से भी बच सकते हैं जो बाद में सर्दी आने पर ब्लैक हैड्स और वाइड हैड्स में तब के हवाले से बहुत बेहतरीन वर्क करेगा और तमाम किसम की स्किन्स पर सूटेबल रहेगा एक चमच कॉफी लेंगे कॉफी आपने गर्मियों में सिरफ पीना कम करनी है लगाना बिल्कुल नहीं छोड़नी और इसमें मिला लेंगे थोड़ा सा अरके गुलाब यानी रोज करेगा और एक बेहतरीन एंटाय उक्सिडेंट साबित होगा और रोजवर्टर का तो आपको पता ही है रेगुलर स्किन केर का बहुत ही खुबसूरत पार्ट है स्किन को कूलिंग इफेक्ट देने के साथ साथ एकनी और पिंपल से भी महफूज रखता है तो इस वक्त मेरे ख्याल में इससे जएधा साधा असान और एफेक्टिव फेस वाश नहीं बन सकता स्क्रब गर्मियों में आपको मॉस्चुराइजर प्लिंजिंग और टॉनर के साथ साथ स्क्रब की भी ज़रूरत रह सकती है तो जिन मेरी बेहनों की स्किन ड्राय है मेरी तरह और वह एक्स प्लियेटर है नमक और दूद या आपके डर्क स्पोर्स को भी और पिग्मिन्टेशन को भी खतम करने के लिए यूजफुल स्क्रब साबित हो सकता है इन दोरों जिदों को मिक्स करके वो अपने स्किन की एक्सुलियेशन कर सकते हैं लेकिन इसमें आपने एक बात का खास रखना है कि स्किन पर कोई कट वगरा ना हो और नहीं आपके स्किन पर कोई एक्नी वेक्नी हो और स्क्रबिंग भी बहुत ही जेंटली करनी है नमक आपके स्किन पर गर्मियों में पनिपने वाले बिक्टेरियों को किल करने का जो बिला वज़ा की एक्नी और पिंपल्स का बनते हैं और दूद का अडिशन नमकी हार्शनेस को कम करके सूधिंग बनाएगा और दूद में मुझूद लेक्टिक एसिड स्किन पर मजूद सन बर्न्स और अन्वांटिट पिग्मेंटेशन को भी खतम करेगा और अगर आपकी स्किन ऑईली हो तो सिंपली एक टीमाटर ल भी प्रवाइड करता है टोनर अब हम बनाएंगे एक बेहतरीन और साधा सा टोनर जो आपकी स्किन को कूलिंग इफेक्ट देने के साथ साथ सूधिंग भी बनाएगा है ना मज़े की बात वीडियो कर पसंद आ रही हो तो इसे लाइक कर दीजेगा जो के बात में आप लग भूल जाएंगे ना उसके लिए हमें चाहिए होगा अलोवेरा जेल तकरीबन दो बड़े चमच एक फ्रेश पता ले लें अलोवेरा का और इसे धो कर छील कर इसका पल्प निकाल लें फिर खूब ठंडा बरफ वाला पानी लें और इसमें डाल दें आप इसे खूब मिक्स करें बलके फैंट लें हता कि ये दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं फिर इसे किसी भी स्प्रे बोटल में डाल कर फ्रिच के अंदर रख दें और चलते फिरते जब भी ज़रूरत हो निकाल कर कॉटन पैर से अपलाई करें या फिर ड्रेरेक्ट अपनी स् पुशगवार मैसूस होगा ये असान सा टोटका आपने जरूर ट्राय करना है और कॉमेर्स में बताईएगा कि आपको कैसा लगा संस्क्रीन धूप से बचने के लिए अगर आप संस्क्रीन घर पर बनाना चाहें तो इसके लिए बेहतरीन ऑप्शन है कोकोनट आयल क्योंकि मेरी बहुत सारी भेहनों ने कॉमेर्स में आकर कहा था कि होमेर्स संस्क्रीन बनाना सिखा ये घर पर किस तरह से बनाया जा सकता है जो के इफेक्टिव हो सो कोकोनट आयल में कुदरत ने वो खसूसिकात रखी हैं कि जो लोग पुराने दोर में जजीरों में फस जाते थे वहाँ नारियल के दरख्तों की बहतात होती थी ताकि वो इसे खाकर जिंदा रह सकें पतों से अपने जिसम को धाम सकें और इसके आयल से सूरज की गर्मी से बच सकें सो हो सकता है कि आयल को डिरेक्ट अपलाई करने में मेरी कुछ भेहने हैजीटेट करें तो वो एक काम कर सकती है कि वो कोकोनट आयल को 1991 को बजारी जल में मिक्स करके रख ले ये इसके साथ मिक्स होकर जल किसी सूरत में आजएगा फिर इसे سकिन पर यूज किया जा सकता है चाहिए होंगी एक मुलतानी मट्टी और दूसरी दही मुलतानी मट्टी के गर्मियों में किस कदर फवाइद हैं इसका शायद ही आप अंताजा लगा सकें एक तो ये मट्टी थंडी होती है सबी को पता है और दूसरा एक्सेसिव ओयल को एब्सॉर्ब करने की भी पावर है ये क्लॉकट पॉर्स को क्लीन करने और लीमूफ करने के लिए बेहतरी चीज्श है और स्किन टॉन को लाइन करने क्विपर्व करने के लिए बहुत कमाल की चीज्श मनें जाती है तो हर 12 दिन भाद आप इसे дав bushes सकते हैं आप यकीन करें आको बहुत मीजिंघ início मिलेंगтесь कोई बेहतरीन किसम की होमेड नाइट क्रीम हमारे साथ शेयर कर लें जो के कंप्लेक्शन को भी इंप्रूव करें और स्किन पर एज़ा मॉस्टुराइजर भी वर्क करें तांके हमारी महंगी महंगी क्रीमों से जान छूट जाए इस वीडियो के शूरू से लेकर अब तक और दूसरी ग्लीसरीन अलवरा जेल आप प्रॉपर बना कर भी घर पर रख सकते हैं अगर पूरी वीडियो देखना चाहें तो अलवरा जेल में मुना लिकर सर्च कीजिएगा वीडियो मिल जाएगी इसी तरह ग्लीसरीन में मुना लिकर सर्च कीजिए उसकी भी वीडियो म बनाना इजी, लगाना इजी, फायदे बेशुमार और और स्किन टाइप्स पर रियूज कर सकते हैं। ये था जी आने वाली गर्मियों का बेहतरीन इलाज ताके आपकी स्किन रहे सॉफ्ट, लाइटन और फ्रेश। अगर आप इस स्किन केर को प्रॉपर फॉलो करेंगे तो फ्रेकल्स, पिग्मिन्टेशन जैसी मुसीबतों से जान छूटी रहेगी। बहुत उमीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर ऐसा हो तो आपको पता ही है कि क्या करना है, लाइक के साथ साथ शेयर जरूर कीजएगा, भामें एमी किसी के वर्सेप पे कर दें। और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताके हम रोज रोज मिलते रहें, थैंक यूू